हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल JavaInhand में और ये oracle apex की नई Video है। इस Video के अंदर मैं बात करने वाला हूं कि किस तरीके से आप oracle apex के 5.1 version के अंदर इमेज के साथ लोगो नेम दिखा सकते हो। ठीक है, आप ये बोल सकते हो कि logo image और लोगो text आप किस तरीके से दिखा सकते हो, उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, सो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी हम कोई Video आपके लिए अपलोड करते हैं तो उसके नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। और Video को लास्ट तक ज़रूर देखें, ठीक है, ताकि आप इस Video से कुछ ना कुछ सीख के जाएं। सो चलिए बढ़ते हैं आगे, आपका ना ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं अपनी एप्लीकेशन के अंदर। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होगे कि मैंने इस एप्लीकेशन के अंदर logo image और लोगो text डिस्प्ले कर रखा है। सो, एक नई एप्लीकेशन के अंदर पूरा एक स्टेप बाय स्टेप हम चलते हैं ताकि आप को ये इम्प्लीमेंटेशन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। तो मैं यहाँ चलता हूँ अपनी एक टेस्टिंग एप्लीकेशन के अंदर, इसको ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, और ये चलते हैं हम अपने टेस्टिंग एप्लीकेशन के अंदर, लॉगिन कर लेते हैं। ठीक है, अब हर एक स्टेप्स को आपको देखना है कि किस तरीके से आपको चीज़ें फॉलो करनी है। सो, मैं यहाँ से नोटपैड ओपन कर लेता हूँ ताकि जिन लोगों को लैंग्वेज प्रॉब्लम है वो यहाँ से समझ सकते हैं। ठीक है, तो step one, go to application shared component. ठीक है, एप्लीकेशन के शेयर्ड कंपोनेंट में हम चले जाते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, go to user interface section. User interface section आ गया। Click on the user interface attribute, user interface attribute, select text on logo type. Select आपको करना है लोगो text. ठीक है, ये सिलेक्ट करना है आपको लोगो text. यहाँ पे आपको लोगो डालना है, हमने डाल दिया। अब लोगो एट्रीब्यूट के अंदर आपको क्या करना है, ये जो सेक्शन है, ये जो स्टाइलिंग है, इसकी जो लोगो text की स्टाइलिंग को डिफाइन करेगा वो आपको यहाँ पे यूज करना है और इसको अप्लाई चेंज कर देना है। ये आपका हो गया स्टेप वन। स्टेप वन आपका कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब चलते हैं स्टेप टू पे, upload logo image to static application file. अब आपको क्या करना है, एप्लीकेशन जो आपका लोगो है जो आप डिस्प्ले कराना चाहते हो यहाँ पे, वो आपको अपलोड करना है यहाँ पे। ठीक है, सो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, अपलोड कर देता हूँ फाइल को अपनी। यहाँ से मैं अपने लोगो को अपलोड कर देता हूँ।
ठीक है, ये हो गया, ये मैंने अपलोड कर दिया। और इसके यूआरएल को आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है, ठीक है, और कॉपी रेफरेंस यूआरएल, ठीक है, जो भी आपका इमेज का है उसको रेफरेंस यूआरएल आपने कॉपी कर लिया। Step three, if global page not exist in your application then create it. अगर आपके एप्लीकेशन के अंदर Global Page क्रिएट नहीं है तो क्रिएट कर लो, अगर है तो उसी पे आपको काम करना है। तो हम चेक कर लेते हैं कि हमारी एप्लीकेशन के अंदर Global Page क्रिएट है या नहीं है। सो, जैसे कि आपको पता होगा कि बाय डिफ़ॉल्ट जब हम Global Page क्रिएट करते हैं तो उसका जो नंबर होता है वो ज़ीरो से डिफाइन होता है, इसलिए इसको हम Zero Page भी कहते हैं। तो ऑलरेडी हमारी एप्लीकेशन के अंदर Zero Page डिफाइन है। सो आपको करना क्या है, ठीक है, अगर आप क्रिएट कर लिया, स्टेप थ्री कंप्लीटेड। अब स्टेप फोर पे आना है, add page load dynamic action on global page, ठीक है। अभी आपको यहाँ पे करना है, पेज लोड पे करना है, यहाँ से क्रिएट डायनेमिक एक्शन, ठीक है, और यहाँ पे लिखना है ऐड logo image. ये हो गया आपका आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। उसके बाद आना आपको ट्रू पे, जो आपको यहाँ पे शो दिख रहा है, जो आपको एरर डिफाइन हो रहा है, ठीक है। यहाँ से आपको एक्शन चेंज करना है। एक्शन में आपको क्या करना है, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट जावास्क्रिप्ट। अब आपको सेटिंग्स में कोड को ओपन करना है। कोड को ओपन कर लिया। अब आपको ये जो पहला कोड है, ठीक है, ये आपको यूज करना है। अब इस कोड के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी रहे, ठीक है। ये हो गया हमारी क्लास, ठीक है, डॉलर जे क्वेरी है हो गया, ठीक है। ये dot T header logo link, ये हमारा क्या है, ये हमारी एक क्लास है। ये क्लास कहाँ पर डिफाइंड होती है, ये क्लास हमारी यहाँ पे डिफाइंड होती है। अगर आप इसको इंस्पेक्ट करके अगर आप देखोगे तो आपको ये क्लास आपको यहाँ पे डिफाइन दिख जाएगी, ठीक है। तो इस क्लास पे आपको प्री पेंड करना है क्या, इमेज टैग को, ठीक है। इस इमेज टैग के अंदर आपको सोर्स क्या चेंज करना है, जो आपने कॉपी किया था, जो आपने रेफरेंस यूआरएल कॉपी किया था, उसको आपको क्या करना है, यहाँ पे रिप्लेस करना है इसके साथ, ठीक है। आपने सेव कर दिया, ओके कर दिया, आपको यहाँ पे सेव करना है। पेज आपका सेव हो गया। अब आपको डायरेक्टली यहाँ पे पेज को रन करना। अब यहाँ पे आप देखोगे आपका जो इमेज टैग है, ठीक है, इमेज टैग आपका ऐड हो चुका है आईडी के साथ, ये आपकी इमेज डिस्प्ले हो रही है, ठीक है। और ये आपका स्पैन है जहां पर आपके इस, अब आपको क्या करना है, जो आपका इमेज है और जो टेक्स्ट है वो सेंटर पे नहीं आ रहा है, एक साथ नहीं आ रहा, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको थोड़ा सीएसएस ऐड करना पड़ेगा। तो वो आप सीएसएस कैसे ऐड करोगे इस इमेज पे, तो उसके लिए आप क्या करोगे, जे क्वेरी का मेथड है डॉट सी एस एस, जिसके थ्रू आप किसी भी क्लास के अंदर इनलाइन सीएसएस को ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से इस कोड को भी ऐड कर देता हूँ, टी लोगो लिंक जो हमारे एग्जिस्टिंग क्लास है उसके साथ जो हमारा इमेज टैग है, ठीक है, या मैं आईडी भी ले सकता हूँ, ठीक है। डॉट सी एस एस उसके साथ फ्लोट लेफ्ट विड्थ 50 हमने दे दी इमेज की और उसकी हाइट, ठीक है। ओके करा और सेव कर दिया। और इसके बाद आपको एप्लीकेशन को करना है रन, ठीक है। अब आप देखोगे आपका इमेज और आपकी जो टेक्स्ट है दोनों एक साथ डिस्प्ले हो गई है, ठीक है। आप इस, आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसके कलर को, इसकी विड्थ को, हाइट को अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये कोड आपको चाहिए, ठीक है, अगर आपको लिखने में प्रॉब्लम होती है, कोड चाहिए, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हमारी वेबसाइट पे, ठीक है। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर oracle apex की। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.